Hero MotoCorp की तरफ से maverick 440 एक पावरफुल बाइक launch हो चुकी है, जिसके साथ आपको 440 सीसी का इंजन मिलने वाला है। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में हम इसी बाइक के माइलेज, फीचर्स और इंजन डिटेल्स के बारे में। Hero maverick 440 कंपनी की तरफ से पेश किए जाने वाली अब तक के सभी मॉडल से बिल्कुल अलग है। इसका लुक और डिज़ाइन काफ़ी अट्रैक्टिव है। ये हीरो मोटोकॉर्प के व्हीकल लाइनअप की सबसे पावरफुल और एडवांस मोटरसाइकिल बताई जा रही है। कंपनी ने जयपुर में हीरो वर्ल्ड 2024 इवेंट के दौरान अपनी इस बाइक को पेश किया है। ये हीरो मोटोकॉर्प की व्हीकल लाइनअप की सबसे पावरफुल और एडवांस मोटरसाइकिलों में से एक है। इस बाइक को हार्ले डेविडसन की साझेदारी में तैयार किया गया है और ये हाल ही में लॉन्च हुई हार्ले X440 roadster पर बेस्ड है। हालांकि अभी कंपनी ने केवल इस बाइक को पेश ही किया है, अभी इसकी कीमतों का ऐलान नहीं किया गया है। बहुत जल्द ही इसकी बुकिंग भी शुरू की जाएगी और बहुत ही जल्द इसकी बुकिंग भी शुरू की जाएगी और अप्रैल महीने से इसकी डिलीवरी शुरू करने की योजना बना रही है। Hero maverick 440 कंपनी की तरफ से पेश किए जाने वाली अब तक की सभी मॉडलों में से अलग है। इसका लुक और डिज़ाइन काफ़ी अट्रैक्टिव रहने वाला है। इंजन की अगर बात करें तो कंपनी ने वही हार्ले वाला 440 सीसी की क्षमता वाली सिंगल सिलेंडर इंजन का इस्तेमाल किया है, जो कि 27 bhp की पावर और 36 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करने में कैपेबल है। ये इंजन 6 स्पीड ट्रांसमिशन गियरबॉक्स से जोड़ा गया है, जो कि स्लिप असिस्ट क्लच सिस्टम से लैस है। हालांकि इसका मेन फ्रेम हार्ले डेविडसन वाला ही है, लेकिन हीरो मोटोकॉर्प ने इसमें 43 मिलीमीटर का टेलीस्कोपिक फोर्क सस्पेंशन यूज किया है। हार्ले वाले मॉडल में आपको अपसाइड डाउन फोर्क ही मिलता है। 17 इंच की व्हील पर खड़ी इस बाइक में 175 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है। हालांकि हार्ले डेविडसन X440 में आपको फ्रंट में 18 इंच और पीछे की तरफ 17 इंच का सेटअप दिया गया है। अगर इस बाइक की माइलेज की बात करें तो ये बाइक आपको लगभग 30 से 40 kmpl का माइलेज देने में कैपेबल है। तो हीरो की तरफ से लॉन्च होने वाली maverick 440 के बारे में आपका ओपिनियन कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए और हमारे चैनल को भी आप सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।